नमस्कार दोस्तों, soni healthcare में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पूरी दुनिया में इस समय कोरोना वायरस बहुत ही तेज़ी से फैल रहा है और हजारों लोग इस वायरस के शिकार हो चुके हैं। अब यह हमारे देश में भी काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। अभी तक इसकी कोई कारगर दवा नहीं बनाई जा सकी है। इस दिशा में अभी अनुसंधान चल रहा है। मेडिकल एक्सपर्ट्स के अनुसार आप अपने हाथों को स्वच्छ रखकर और स्वयं को एकांत या आइसोलेट रखकर इस बीमारी के प्रसार को रोक सकते हैं। WHO medical experts और गवर्नमेंट के दिशा निर्देशों के अनुसार सभी लोग खुद को और अपने परिवार और वालों को और अधिक स्वच्छ रखने की कोशिश इस समय कर रहे हैं। ऐसे में लोगों द्वारा अस्पताल और मेडिकल स्टोर्स में जाकर फेस मास्क और सैनिटाइजर्स की डिमांड बहुत ही ज़्यादा की जा रही है। इतनी बड़ी संख्या में इन चीज़ों की डिमांड हो रही है, हर जगह इनकी उपलब्धता होने में काफ़ी कठिनाई हो रही है। लेकिन आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप hand sanitizer कंपनियों की तरह घर पर भी बना सकते हैं। कैसे, ये हम बताएंगे आपको इस वीडियो के माध्यम से, तो अंत तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कमर्शियल hand sanitizer का जो मेन एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है वो या तो इथेनॉल होता है या आइसोप्रोपाइल अल्कोहल यानी IPA होता है। मार्केट में उपलब्ध विभिन्न हैंड सैनिटाइजर्स में 60 से 80% अल्कोहल बाई वॉल्यूम होता है। इसके अतिरिक्त triclosan, hydrogen peroxide, glycerol, chlorhexidine आदि इंग्रेडिएंट्स भी hand sanitizer में मौजूद होते हैं। WHO के अनुसार कोरोना वायरस से लड़ने के लिए कम से कम 60% alcohol based hand sanitizer का प्रयोग होना चाहिए। ऐसा करके इस वायरस के प्रसार को रोका जा सकता है और स्वयं को इन्फेक्ट होने से बचाया जा सकता है। 60% alcohol based hand sanitizer 99.9% germs को किल कर देता है। हम जो sanitizer बनाने जा रहे हैं दोस्तों, उसका भी मुख्य इंग्रेडिएंट अल्कोहल ही है। हमने इथेनॉल या ethyl alcohol 95% by volume लिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसको Surgical Spirit के नाम से भी जाना जाता है। ये आपको आसानी से मेडिकल स्टोर्स पर भी मिल जाएगा। ये हाईली कंसंट्रेट होता है। ऐसे में ऐसे ही इसका प्रयोग करने से ये हाथों को कम्प्लीटली ड्राई और टफ बना देता है। इथेनॉल की जगह पर आप IPA का भी प्रयोग कर सकते हैं। दोनों ही डिसइंफेक्टेंट के रूप में बेस्ट हैं। IPA भी मेडिकल स्टोर्स या ऑनलाइन भी आसानी से मिल जाएगा। इथेनॉल हम लोग 70% लेंगे, यानी कि 200 ml के बैच के अनुसार 140 ml। हमारे sanitizer का दूसरा इंग्रेडिएंट नीम और तुलसी है। हमने 5 ग्राम के अमाउंट में लगभग नीम की पत्तियां तोड़ रखी हैं, आप देख सकते हैं। इनको हमने अच्छी तरह धुल कर कटोरी में रख लिया है और 5 ग्राम के लगभग तुलसी के पत्ते तोड़े हैं, इनको भी हमने धुल कर कटोरी के अंदर रखा है। दोस्तों, नीम और तुलसी दोनों ही एंटी माइक्रोबियल, एंटी फंगल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज वाले होते हैं। ये 5-5 ग्राम लेकर हम इनको लगभग 300 ml पानी में मिलाकर इसका काढ़ा या इसका एक्सट्रैक्ट निकालेंगे।
इसको पानी में मिलाकर अच्छे से इसको मैसीरेट करके इसको तोड़कर डालते हैं ताकि इसका अर्क अच्छे से निकल आए। और उसके बाद फ्लेम ऑन करके इसको हाई फ्लेम पे उबालने के लिए छोड़ देते हैं। कुछ देर बाद यह जब 1/4 से 1/8 पानी रह जाता है, काढ़ा रह जाता है, तो गैस बंद कर देते हैं। फिर उसको ठंडा कर लेंगे। देखिए बन गया। इसको हमने ठंडा करके इसको फिल्टर कर लिया है। काढ़ा हमने 10% यानी कि 20 ml लिया है। तीसरा इंग्रेडिएंट है aloe vera gel. Aloe vera gel बनाने के लिए हमने एलोवेरा की एक बड़ी सी लीफ ली है। इसको इस तरीके से हम काट रहे हैं। इसको काट कर इसका पल्प निकालना है हमें। पल्प निकाल कर उसको मिक्सचर में पीस कर उसको होमोजेनाइज करना है। दोस्तों, एलोवेरा जेल भी anti microbial, anti bacterial, antiviral और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज वाला होता है। यह sanitizer का टेक्सचर यानी कि थिकनेस तो मेंटेन करता ही है, साथ में अल्कोहल की वोलाटिलिटी यानी कि उड़नशीलता को भी कम करता है, ताकि अल्कोहल स्किन में कुछ देर तक चिपके रहे, जिससे कि प्रॉपरली माइक्रो ऑर्गेनिज्म किल हो सके और स्किन कम्प्लीटली डिसइंफेक्ट हो जाए। इसके अलावा एलोवेरा जेल स्किन को मॉइस्चराइजेशन भी प्रदान करती है ताकि स्किन स्मूथ और सॉफ्ट बनी रहे। इस तरीके से चाकू से निकाल कर सारा जेल निकाल लिया हमने। निकाल कर उसको मिक्सर में हम इसको पीस लिए। पीस कर इसका जेल तैयार हो गया, आप देख सकते हैं। इसको अब हम एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर देंगे, ट्रांसफ़र करके रख लेंगे। एलोवेरा जेल हम 15% लेंगे, यानी 200 ml के हिसाब से यह 30 ml पड़ेगा। hand sanitizer के लिए सारे आइटम हमने तैयार कर लिए। हमारा नॉल है इथाइल अल्कोहल 95%, ये हम 70% लेंगे। इसके अलावा डाबर का गुलाब जल हमने लिया है। अगर आपको गुलाब जल ना मिले तो आप चाहें तो गुलाब कुछ पंखुड़ियों को पानी में उबाल कर गुलाब जल बनाकर उसका प्रयोग कर सकते हैं। गुलाब जल भी हमारे sanitizer की खुशबू अच्छी आएगी। ये काढ़ा है हमारा और ये एलोवेरा जेल है हमारा। आप देख सकते हैं पूरी तरह होमोजेनाइज हो गया है।
ये मेजरिंग कैप है 10 ml का। ये 50 ml का हमारे पास एक बॉटल था वो है। ये एसेंशियल ऑयल है। ये खाली डिब्बा एक sanitizer का हमारे पास पड़ा था वो है, और ये फनल है। तो चलिए hand sanitizer बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल में 10% यानी कि 20 ml काढ़े को ऐड कर रहे हैं। इसके बाद फिर हम एलोवेरा जेल लेंगे 15% यानी 30 ml इसमें हम एलोवेरा जेल ऐड कर रहे हैं। इन दोनों को अच्छी तरह हम मिला देंगे ताकि ये अच्छे से होमोजेनाइज हो जाए, अच्छे से ये मिल जाए। अब इसमें हम 5% गुलाब जल ऐड करेंगे। गुलाब जल की वजह से sanitizer की खुशबू काफ़ी अच्छी आती है। इसके अलावा गुलाब जल साइटोटॉक्सिक, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी वाला भी होता है। इसको भी हम अच्छे से मिला दे रहे हैं। इन सारी चीज़ों के बाद जो है अब हम अल्कोहल इसमें ऐड करेंगे 70% यानी कि 140 ml। ये 50 ml का हमारा बॉटल है, 50 ml हमने ये ऐड किया। फिर ये 50 ml 100 ml हो गया है और 40 ml हमको और इसमें ऐड करना है, तब जाकर ये 200 ml का कंपोजिशन हो जाएगा। 40 ml हम इसमें ले रहे हैं, 40 ml हमने अंदाजे से लिया है। ये 140 ml हमारा अल्कोहल हो गया है। इस पूरे मिश्रण को हम अच्छे तरीके से मिला दे रहे हैं ताकि सारी चीज़ें अच्छे तरह से मिल जाएं। खुशबू अच्छी आ रही है गुलाब जल की वजह से। ये हम essential oil, tea tree oil हमारे पास थोड़ा सा कुछ ड्रॉप्स इसमें डाल रहे हैं ताकि इसेंस sanitizer का अच्छा रहे। इन पूरे मिश्रण को हम अब फिल्टर करके पैकेजिंग बॉटल में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। एलोवेरा जेल थिक होता है जिसकी वजह से फिल्टर होने में थोड़ी सी स्लो फिल्टरिंग हो रही है। जो भी अनफिल्टर्ड आइटम होंगे वो छन्नी के ऊपर रह जाएंगे और पूरी तरह होमोजेनाइज एक समान मिश्रण वाला हमारा hand sanitizer बॉटल्स में आ गया है। इसको हम कैपिंग करके रख लेंगे और जब चाहें जैसे यूज करेंगे। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर भी मोटा है, थिक है थोड़ा सा, और हैंड पे लगाने से ये थोड़ा सा सॉफ्ट और स्टिकी भी है, यानी स्किन पे थोड़ी देर रुक रहा है।
दोस्तों, अल्कोहल बेस्ड हमारा हर्बल hand sanitizer बनकर तैयार हो गया है। आप जब भी कहीं बाहर जाएं, जब भी किसी चीज़ को टच करें, किसी से हाथ मिलाएं, तो इस hand sanitizer को अपने हाथों पर लगा के अपने हाथों को डिसइंफेक्ट करें ताकि आप बीमारियों से बचे रह सकें। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट जरूर करिए, साथ ही इस वीडियो को लाइक तथा शेयर जरूर करें और हमारे चैनल soni healthcare को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन निर्बाध रूप से आपको मिलती रहे। धन्यवाद।